नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में जीके के सेकेंड पार्ट को लेकर आए हैं। दोस्तों आप सभी को फिर से आज बता दें, जीके को आप सभी को याद नहीं करना है। जितने भी स्टूडेंट हैं जनरल नॉलेज को आप याद नहीं करना है। आप सभी क्या करना है, आप सभी को कि एक से दो बार देखें किसी भी चीज़ को, आप सभी को स्वतः ही याद हो जाएगा। देखिए वोकैब को याद करना पड़ता है क्योंकि वो ज़रूरी का चीज़ है, लेकिन जीके को आप याद नहीं कीजिएगा। और आप सभी का कीमती समय को ज़्यादा बर्बाद न करते हुए चलिए डायरेक्ट बात करते हैं और अच्छे अच्छे क्वेश्चन को देख लेते हैं। काफ़ी सारे स्टूडेंट का क्वेरीज रहता है कि सर आप स्लो पढ़ाते हैं, तो आप सभी को फिर से बता दे रहे हैं कि वैसे स्टूडेंट जिनको फास्ट पढ़ना पसंद है तो वो आप सेटिंग में जाएं और सेटिंग से जाकर वो 1.5 के स्पीड से पढ़ाई करें, और जिनको स्लो पसंद है वो उसको लिए हम तो रेडी ही हैं, उसी प्रकार से आप सभी पढ़ें। ठीक है, चलिए अच्छे अच्छे क्वेश्चन है आज के। यह सभी के सभी वीवीआई है, क्योंकि एग्जाम जैसे ही पढ़ाना आप सभी के लिए क्लास स्टार्ट हो जाएगा तो आप सभी को बीच बीच में मैं नहीं बोलने का प्रयास करूंगा, डायरेक्ट पॉइंट ऑफ व्यू से डायरेक्ट आज आप सभी को बताऊंगा। ठीक है, चलिए आज देख लेते हैं। पहला प्रश्न है, काफ़ी लाजवाब, काफ़ी खूबसूरत प्रश्न है। सवाल नंबर 26, महात्मा गांधी को अधनंगा फकीर किसने कहा था? चार ऑप्शन दे रखा है, आप सभी को बताना है कि महात्मा गांधी को अधनंगा फकीर किसने कहा था। ए हिटलर ने, बी जिन्ना ने, या सी चर्चिल ने, या डी माउंट टेवेनेंट ने। चलिए आप सभी को बताना है महात्मा गांधी को अधनंगा फकीर किसने कहा था। तो वो किसने कहा था? वो चर्चिल ने कहा था। किसने कहा था? वो चर्चिल ने कहा था अधनंगा फकीर महात्मा गांधी जी को। तो सवाल नंबर 26 का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब अगला प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न आप सभी से क्या पूछ रहा है, सवाल नंबर 27, महात्मा गांधी निम्नलिखित में से किनसे अधिक प्रभावित थे? चार ऑप्शन दे रखा है, आप सभी को बताना है कि महात्मा गांधी सबसे ज़्यादा प्रभावित कौन से पुरुष महापुरुष से हुए थे। बर्नार्ड शॉ से, या लियो टॉल्स्टॉय से, या सी कार्ल मार्क्स से, या डी इनमें से किसी भी नहीं से। चलिए चार ऑप्शन दे रखा है, आप सभी को बताना है। दोस्तों आप सभी को बता दें महात्मा गांधी सबसे ज़्यादा जो प्रभावित हुए थे वो लियो टॉल्स्टॉय से हुए थे। तो सवाल नंबर 27 का जो सही आंसर होगा वो होगा बी। ठीक है, चलिए अब अगला प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न काफ़ी खूबसूरत प्रश्न है और आप सभी इस क्वेश्चन को कितने बार ना जाने एट क्लास में नाइन्थ क्लास में पढ़े होंगे। तो इस क्वेश्चन के आप सभी को मैं ऑप्शन नहीं बताने वाला हूं, आप सभी खुद से बताएंगे कि महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ था। आप सभी जानते हैं भली भांति कि अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में महात्मा गांधी हमारे बापू का जन्म हुआ था। तो सवाल नंबर 28 का जो सही ऑप्शन होगा वो ऑप्शन बी होगा। ठीक है, चलिए अब अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न आप सभी से किस प्रकार और क्या पूछ रहा है। सवाल नंबर सवाल नंबर उनतीस, पंजाब केसरी के नाम से विख्यात थे कौन? ए राजनीत सिंह, बी गुरु गोविंद सिंह या सी गुरु नानक जी या डी लाला लाजपत राय। आप सभी के लिए हमने कल का जो पार्ट वीडियो था जीके का, उसमें 16 नंबर क्वेश्चन में यह क्वेश्चन पूछा गया था पंजाब केसरी का। तो आप सभी जानते हैं कि लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी के नाम से काफ़ी ज़्यादा मशहूर थे। तो सवाल नंबर 29 का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब अगला प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न आप सभी से क्या पूछ रहा है, सवाल नंबर 30। दोस्तों थोड़ा सा आप सभी के लिए बताते चले मोटिवेशन के बाद। दोस्तों समय बहुत ही कम है cisf के लिए और crpf दोनों का समय बहुत ही लिमिटेड समय है। तो आप सभी थोड़ा सा पढ़ाई का जो स्ट्रैटेजी है, पढ़ाई का जो गियर है, थोड़ा गियर बदले। अगर एक गियर में अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं तो कम से कम दो गियर तीन गियर आप कर लें, तीन के बाद चार आप ज़रूर करें। कम से कम चार घंटा छः घंटा अगर आप नहीं पढ़ रहे हैं अभी फ़िलहाल, अभी अगर नहीं पढ़ रहे हैं तो मेरे समझ से आपको वर्दी नहीं मिलने वाली है। वर्दी चाहिए तो आप सभी को कंटिन्यूअस और अच्छे से पढ़ाई करनी होगी। ठीक है, चलिए देख लेते हैं सवाल नंबर तीस। निम्नलिखित में मेहनत करना ही होगा, कंटिन्यूअस मेहनत करना ही होगा, निरंतर प्रयास नहीं कीजिएगा तब तक सफलता आपको नहीं मिलने वाली है। क्योंकि आपको आपके जैसे दो घंटा एक घंटा एक दिन पढ़कर चार दिन छोड़ने वाले लाखों में स्टूडेंट हैं। आठ लाख फॉर्म भरे गए हैं, पंद्रह सौ सीट है, तो ऐसे ही आपको थोड़ी नहीं आपको बना दिया जाएगा, वैसे ही स्टूडेंट को वर्दी दिया जाएगा जो उस वर्दी के काबिलियत है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन सवाल नंबर तीस, निम्नलिखित में से कौन सी गंगा की सहायक नदी है? चार ऑप्शन दे रखा है, आप सभी को बताना है कि गंगा की सहायक नदी कौन है। सुवर्ण रेखा, सोन, गंडक, कोशी। तो आप सभी जानते हैं कि गंगा की सहायक नदी स्वर्ण रेखा है। तो सवाल नंबर तीस का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब अगला प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न आप सभी से क्या पूछ रहा है, सवाल नंबर इकतीस, किस राज्य की सीमा चीन से जुड़ी हुई है? A Manipur, B Nagaland, C Assam या डी अरुणाचल प्रदेश। दोस्तों आप सभी को रटना नहीं है, आप सभी को बार बार बोल रहे हैं, स्लो पढ़ा रहे हैं आप सभी के लिए, क्योंकि आप सभी एक बार क्वेश्चन को पढ़े, ऑप्शन को पढ़े, इससे क्या होगा कि आपके ब्रेन में रिवाइज होगा। ठीक है, ब्रेन में रिवाइज होगा। अगर दो बार यह रिवाइज कर लीजिएगा तो आपको ऑटोमेटिक याद हो जाएगा। फर्स्ट बार में ही आप सभी देखेंगे कि चालीस से पचास परसेंट आपका याद होने लगेगा। मतलब अभी पच्चीस क्वेश्चन आप सभी को पढ़ाएंगे तो कम से कम आठ से दस क्वेश्चन जो है ना आपका हंड्रेड परसेंट अभी दिमाग में ही छप जाएगा। तो आप सभी को रटना नहीं है, बार बार हम ये बात बोलते हैं, हर एक वीडियो में बोल रहे हैं, तो आप सभी ध्यान से समझिएगा। ठीक है, चलिए, किस राज्य की सीमा चीन से जुड़ी हुई है? तो आप सभी जानते हैं कि अरुणाचल प्रदेश राज्य की जो सीमा है वो हमारे चीन से जुड़ी हुई है। तो सवाल नंबर 31 का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा। चलिए अब अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न आप सभी से क्या पूछ रहा है, सवाल नंबर 32, कितने वर्ष के पश्चात राष्ट्रीय जनगणना होती है? काफ़ी सिंपल प्रश्न है और जीके में ऐसे ही ऐसे सिंपल प्रश्न पूछते हैं और बच्चे स्टूडेंट जो है ना ओवर कॉन्फिडेंस में गलती कर बैठते हैं। दोस्तों आप सभी जानते हैं कि राष्ट्रीय जो जनगणना होती है, खास करके बिहार के स्टूडेंट अगर होंगे तो वो और अच्छे से जानते ही होंगे भले भांति। तो राष्ट्रीय जनगणना जो होती है वो 10 वर्षों पर होती है, हर प्रत्येक 10 वर्ष के बाद राष्ट्रीय जनगणना होती है। सवाल नंबर 32 का जो सही ऑप्शन होगा वो ऑप्शन ए होगा। ठीक है, चलिए अब अगला प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न आप सभी से क्या पूछा जा रहा है, सवाल नंबर 33, काजीरंगा राष्ट्रीय पार्क कहाँ पर स्थित है? ए उड़ीसा में, बी महाराष्ट्र में, सी असम में या डी इनमें से कोई नहीं। चलिए चार ऑप्शन दे रखा है, आप सभी को बताना है काजीरंगा राष्ट्रीय पार्क कहाँ स्थित है। तो वो है असम में। वो कहाँ स्थित है? वो है असम राज्य में काजीरंगा राष्ट्रीय पार्क स्थित है। सवाल नंबर 33 का जो सही ऑप्शन होगा वो होगा सी। ठीक है, चलिए अब अगला प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न आप सभी से क्या पूछ रहा है, सवाल नंबर 34, ऑपरेशन फ्लड से संबंधित है। ए तमिलनाडु, बी बाढ़ नियंत्रण या सी दूध का आयात या डी डेयरी विकास। दोस्तों ऑपरेशन फ्लड से संबंधित जो है वो है डेयरी विकास। तो सवाल नंबर 34 का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब अगला प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न आप सभी से क्या पूछ रहा है, सवाल नंबर 35, धान की खेती के लिए उत्तम मिट्टी कौन सी है? ए सख्त मिट्टी, बी काली मिट्टी या सी दोमट मिट्टी या डी लाल मिट्टी। दोस्तों आप सभी जानते ही हैं क्योंकि आप सभी के खेतों में धान की खेती लगभग लगभग छात्र जो किसान ही किसान घर से बिलोंग करते होंगे उनको पता ही है कि धान की खेती कौन से में होती है, तो वो दोमट मिट्टी में होती है। तो सवाल नंबर 35 का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब अगला प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न आप सभी से क्या पूछ रहा है, सवाल नंबर 36, कौन से भारतीय शहर हेवी इलेक्ट्रिक से संबंधित है? A Nagpur, B Raipur, C Bhopal या डी लखनऊ। दोस्तों भोपाल एक ऐसा शहर है जो हेवी इलेक्ट्रिक से संबंधित है। तो सवाल नंबर 36 का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए अब अगला प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न आप सभी से क्या पूछ रहा है, सवाल नंबर सवाल नंबर सैंतीस, भारत में हरित क्रांति का श्रेय जिस सुविख्यात कृषि औद्योगिक विज्ञ को कहा जाता है उसका नाम क्या है? ए आर वेंकटम या सी सीताकांत महापात्र या सी डॉक्टर वर्गीस कुरियन या डी जयंत नोर्लीकर। दोस्तों भारत में हरित क्रांति का श्रेय जो है सुविख्यात कृषि औद्योगिक विज्ञान को हम जयंत नर्निकल को हम कहा जाता है, नर्निकल को नाम से हम जानते हैं। तो सवाल नंबर सैंतीस का जो सही ऑप्शन होगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, सवाल नंबर अड़तीस, राणा प्रताप सागर संबंधित है। ए सौर ऊर्जा से या बी सिंचाई से या सी नाभिकीय ऊर्जा से या डी जल विद्युत से। दोस्तों राणा प्रताप जो सागर संबंधित है वो है जल विद्युत से। तो सवाल नंबर अड़तीस का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब अगला प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न आप सभी से क्या पूछ रहा है, सवाल नंबर उनचालीस, पृथ्वी और सूर्य के बीच अधिकतम दूरी किस तिथि को होती है? ए 22 जुलाई 1947 को या बी 30 जनवरी को या सी 4 जुलाई को या डी 21 सितंबर को। दोस्तों पृथ्वी और सूर्य के बीच अधिकतम जो दूरी होती है वो 4 जुलाई को होती है। 4 जुलाई को हमेशा पृथ्वी और सूर्य के बीच में दूरी पाई जाती है। तो सवाल नंबर उनचालीस का सही ऑप्शन जो होगा वो ऑप्शन सी होगा। चलिए अब अगला प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न आप सभी से किस प्रकार का और क्या पूछा जा रहा है। सवाल नंबर 40, भारत के राज्य चिन्ह में प्रयुक्त होने वाले शब्द सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिए गए हैं? ए ईश उपनिषद, बी मुंडक उपनिषद या सी कठ उपनिषद या डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों भारत के राज्य चिन्ह में प्रयुक्त होने वाले जो शब्द हैं सत्यमेव जयते वह मुंडक उपनिषद से लिए गए हैं। तो सवाल नंबर 40 का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा बी। ठीक है, चलिए अब अगला प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न आप सभी के सामने काफी खूबसूरत प्रश्न है कि गायत्री मंत्र किस पुस्तक से लिया गया है? ए ऋग्वेद से या बी सामवेद से या सी यजुर्वेद से या डी अथर्ववेद से। दोस्तों यहाँ पर आप सभी से क्वेश्चन में अगर वेद कितने हैं ये भी अगर पूछ ले तो वेद आप सभी जानते हैं 4 है, वहाँ पर आप सभी को 6 2 16 इस प्रकार से दिया रहेगा, तो वहाँ पर भी आप लोग ध्यान दीजिएगा। वेद की जो संख्या है, वेदों की जो संख्या है वो 4 है। और यह चारों जो यहाँ पर ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद जो है यह सभी वेद हैं। गायत्री मंत्र जो पुस्तक से लिए गए हैं यह ऋग्वेद की पुस्तक से ली गई है। तो सवाल नंबर 41 का जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ए। ठीक है, चलिए अब अगला प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न आप सभी से क्या पूछ रहा है, सवाल नंबर बयालीस, हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है? ए पार्शियन, बी रोमन या सी देवनागरी या डी पाली। दोस्तों आप सभी जानते हैं कि हिंदी जो है ना उसको हम देवनागरी लिपि में लिखते हैं। तो सवाल नंबर बयालीस का जो सही ऑप्शन होगा वो ऑप्शन सी होगा। ठीक है, चलिए अब अगला प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न आप सभी से क्या पूछ रहा है, सवाल नंबर तैंतालीस, ब्राह्मी लिपि को किस में स्पष्ट किया गया है? ए जेम्स प्रिंसेप या बी जॉन मार्शल ने या सी जॉन एक प्लीट ने या डी इनमें से किसी भी नहीं। दोस्तों ब्राह्मी लिपि को जेम्स प्रिंसेप ने स्पष्ट रूपी किया है। प्रूव्ड जो है ना ब्राह्मी लिपि को जेम्स प्रिंसेप ने प्रिंसेप ने किया था। तो सवाल नंबर तैंतालीस का जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ए। ठीक है, चलिए अब अगला प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न आप सभी से क्या पूछ रहा है, सवाल नंबर चौवालीस, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? ए 21 जनवरी को, बी 21 मार्च को या सी 28 फरवरी को या डी 23 मार्च को। दोस्तों राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 28 फरवरी को मनाया जाता है। तो सवाल नंबर 44 का जो सही ऑप्शन होगा वो होगा सी। ठीक है, चलिए अब अगला प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न आप सभी से क्या पूछ रहा है, सवाल नंबर 45, राष्ट्रीय खेल दिवस किस दिन मनाया जाता है? ए 29 मार्च या बी 29 अगस्त या सी 20 दिसंबर या सी 2 दिसंबर। दोस्तों राष्ट्रीय खेल दिवस जो है ना 29 अगस्त को मनाया जाता है। तो सवाल नंबर 45 का जो सही ऑप्शन होगा वो ऑप्शन बी होगा। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोगों ने टोटल 20 क्वेश्चन को हम लोगों ने किया है। 20 क्वेश्चन में आप सभी का कितना सही हुआ है आप सभी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और वैसे स्टूडेंट जिनका कम से कम 20 में 19, 18 या 16 सही हुआ है वो सभी का पढ़ाई, वो सभी का स्टडी का जो रेशियो है वो काफ़ी अच्छा है। वैसे स्टूडेंट जिनका 20 में 10 सही हुआ है उनको पढ़ाई की और आवश्यकता है, ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा तभी जाकर उनका जो है एग्ज़ाम में अच्छा क्वालिफि-, क्वालिफाई नंबर मिल सकता है, नहीं तो उनका जो है ना वर्दी का जो सपना है वो टूट जाएगा, अधूरा रह जाएगा। ठीक है, तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।